अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं Adnan Khan, welcome to my channel smart movies walk. आज हम रिव्यू करने वाले हैं फाइनली हॉटस्टार डिज्नी प्लस पर नहीं बल्कि हॉटस्टार के प्रीमियम एक्सेस पर रिलीज़ हुई BLACK WIDOW, जिसका हम सभी लोग एक साल से इंतज़ार कर रहे थे। लेकिन गाइस डिज्नी प्लस के प्रीमियम एक्सेस पर इसको देखने के लिए आपको खर्च करने होंगे तकरीबन तीन से साढ़े तीन हज़ार रुपये, जो कि हम इंडियंस के लिए तो बहुत ही ज़्यादा है। और गाइज आपको इस फिल्म को देखने के लिए इतने ज़्यादा पैसे इसलिए देने पड़ेंगे क्योंकि ये फिल्म ऑफिशियली इंडिया में रिलीज़ नहीं हुई है। इंडिया में इसको ऑफिशियली हिंदी में डब करके अक्टूबर में रिलीज़ किया जाएगा। तो गाइज ये सारी बातें तो हो गई इस फिल्म के बारे में, तो आपका ज़्यादा टाइम न लेते हुए आपको बताते हैं कि ये फिल्म कैसी है Marvel के यूनिवर्स में और आपको ये फिल्म देखनी भी चाहिए या नहीं। बात करते हैं कहानी की, तो कहानी पूरी तरीके से BLACK WIDOW के कैरेक्टर के ऊपर फोकस करती है। उसके पास्ट में उसके साथ क्या हुआ और सिविल वार के बाद उसने क्या-क्या मिशन पूरे किए, ये कहानी सिर्फ इसी टॉपिक को कंप्लीट करती है। तो गाइज मैं आपको बता देता हूं कि इस फिल्म की टाइमलाइन एमसीयू की टाइमलाइन में एक्सेस नहीं करती है। ये फिल्म स्टार्ट होती है सिविल वार के इंसिडेंट के बाद से, जिसके बाद सारे एवेंजर अलग-अलग हो चुके हैं और सभी गवर्नमेंट एवेंजर्स को तलाश कर रही हैं। इस फिल्म को देखने के लिए आपको दो घंटे दस मिनट का टाइम देना होगा। इतने सारे पैसे खर्च करने के बाद क्या ये फिल्म आपके दो घंटे दस मिनट डिजर्व करती है या नहीं? ये मूवी उन लोगों के लिए एक ब्लॉकबस्टर मूवी है जो लोग मास मूवीज़ देखना पसंद करते हैं और एक्शन मूवीज़ देखना पसंद करते हैं। इस फिल्म में हर एक वो एलिमेंट डाला गया है जिसकी वजह से ये मूवी मास ऑडियंस को पसंद आए। अगर आप Marvel के फ़ैन हैं और आपको एक्शन मूवी देखना पसंद है तो ये फिल्म आपके लिए एक फुल्ली टाइम पास फिल्म है। और अगर आप Marvel के डाई हार्ड फ़ैन हैं और आप Marvel को शुरुआत से फॉलो कर रहे हैं तो ये फिल्म आपके लिए एक डिसअपॉइंटमेंट है। अगर इसको नहीं भी बनाया जाता तो Marvel की टाइमलाइन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि Marvel पहले ही इतनी सारी ब्लॉकबस्टर और माइंड ब्लोइंग मूवी डिलीवर्ड कर चुका है जिसके सामने ये BLACK WIDOW बिल्कुल भी स्टैंड करती हुई नज़र नहीं आती। बात करें इस फिल्म के एक्शन की, तो Marvel की फिल्म ज़बरदस्त एक्शन की वजह से जानी जाती है और ये फिल्म इस डिपार्टमेंट में ज़बरदस्त मजबूत नज़र आती है। ये फिल्म पूरी तरीके से ज़बरदस्त एक्शन से भरी हुई है और आपको बहुत ही शानदार एक्शन देखने को इस फिल्म में मिलेगा। बात करें सभी कैरेक्टर के परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर BLACK WIDOW अपने कैरेक्टर को अच्छी तरीके से प्ले करते हुए नजर आती हैं। लेकिन यहाँ पर मैं सबसे ज़्यादा तारीफ करना चाहूँगा येलेना बेलोवा की, जिन्होंने अपने कैरेक्टर को बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से प्ले किया है। उनकी एक्टिंग इतनी दमदार है कि इस फिल्म में वो आपको सबसे ज़्यादा इंप्रेस करती हुई नजर आएंगी। डेविड हार्बर, जिन्होंने इस फिल्म में रेड गार्डियन का कैरेक्टर प्ले किया है, उनको इस फिल्म में पूरी तरीके से वेस्ट किया गया है। अगर उनके कैरेक्टर को इस फिल्म से निकाल भी दिया जाए तो इस फिल्म में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये Marvel की एक one time watch typical action movie है जिसको आप अभी के लिए स्किप कर सकते हैं, लेकिन जब ये ऑफिशियली इंडिया में हिंदी डब में रिलीज़ हो जाती है तो उसके बाद आप इस मूवी को एक बार देख सकते हैं।
बात करें क्रिटिक्स की तो क्रिटिक्स ने इस मूवी को मिक्स रिस्पॉन्स दिया है। किसी ने इस मूवी को अच्छा बताया है तो किसी ने इस मूवी को एवरेज बताया है। बात करें मेरी तो मेरी इस मूवी के लिए रेटिंग होगी ten out of six star, because क्योंकि ये सिर्फ एक action one time watch movie है जिसको अगर Marvel नहीं भी बनाता तो Marvel की टाइमलाइन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो गाइज अगर आपको मेरा रिव्यू ज़रा भी पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में नीचे लिखकर ज़रूर बताएं। साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, वीडियो को लाइक भी कर दें और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे ये होगा कि आपको हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग।